नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। आज तारीख आपकी है 21 अक्टूबर 2023, दिन शनिवार का है और यहाँ पर आप देखेंगे तो हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में जो है सबसे नीचे इस पेज पर आपको न्यूज़ देखने को मिलेगी। नियुक्ति पत्र अभी प्रशिक्षण बाद स्कूल आवंटन। इसी के सेंटर में आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि bpsc को रैंक के अनुसार जो है वो मिलेगा स्कूल। यहाँ पर बात की गई है रैंक के अनुसार ही स्कूल जो है वो मिलेगा। ये प्रक्रिया नवंबर के दूसरे सप्ताह से शुरू की जाएगी। जिस जिले में जितने नवनियुक्त शिक्षक हैं उनके विषय के अनुसार ही रैंक की सूची भी जारी होगी और उसी के अनुसार जिला स्तर पर उन्हें स्कूल आवंटन के लिए जो है वो बुलाया जाएगा। हर दिन विषयवार जो शिक्षक हैं उनकी अगर बात करें तो उनको बुलाया जाएगा और उन्हें फिर उन्हें विद्यालय आवंटन किया जाएगा। तीन विकल्प भी दिए जाएंगे और एक बार विद्यालय चयन होने के बाद फिर उसमें आप बदलाव नहीं कर पाएंगे। ये भी चीज यहां पर क्लियर की गई है कि तीन विद्यालय आपको जो है वो विकल्प के तौर पर दिए जाएंगे। पटना डीओ अमित कुमार ने बताया कि विद्यालय आवंटन करने की तैयारी इस समय जो है वो चल रही है। बाकी इसमें जो मेन न्यूज है उसके अंतर्गत देखेंगे तो लिखा है, पटना से न्यूज है जिसमें उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए नवनियुक्त जो शिक्षक हैं उनको नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है। इसके बाद प्रशिक्षण शुरू कर दिया गया है, लेकिन अभी स्कूल का आवंटन नहीं हुआ है। आवंटन जो प्रशिक्षण है उसके बाद किया जाएगा। इसके लिए शिक्षा विभाग ने सभी जिला जो शिक्षा कार्यालय है उनको तैयारी करने का निर्देश दिया है। आवंटन संबंधित जिले के जो डीओ हैं वो करेंगे और जिला स्तर पर उन स्कूलों की सूची भी तैयार कर ली गई जहां पर विषयवार शिक्षकों की कमी है। ये चीज मैंने बताई थी ना कि जहां पर भारी कमी सबसे पहले उनको वरीयता दी जाएगी। इसके लिए पिछले एक माह से तमाम स्कूलों से शिक्षकों की जानकारी भी मांगी गई थी और अब संबंधित जो जिला शिक्षा कार्यालय अलग अलग विषय हैं उनकी कमी वाले शिक्षकों की सूची तैयार कर लिया है और इसी सूची के आधार पर शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों में नवनियुक्त जो शिक्षक है उनको पद स्थापित किया जाएगा। शहरी में बाद में किया जाएगा, नोटिस में लिखा हुआ था। बता दें कि bpsc द्वारा शिक्षक नियुक्ति का रिजल्ट लगातार जारी किया जा रहा है और अभी उच्च माध्यमिक के ज्यादातर विषयों के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। जल्द ही माध्यमिक का भी रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और माना यह जा रहा है कि आज आपको रिजल्ट देखने को ये माध्यमिक वाला मिल सकता है। रिजल्ट जारी हो के साथ ही शिक्षकों को प्रशिक्षित भी किया जा रहा है। इसके अलावा दूसरी न्यूज भी मैं आपको दिखाता हूं। तो उच्च माध्यमिक के लिए इतिहास में सीट से आधे शिक्षक ही मिले। इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम आज आपको देखने को जो है वो मिल सकता है। इसी में ही एक और न्यूज आपकी ऊपर भी देखने को आपको मिलेगी, जहां पर आप देखेंगे तो सीएम पच्चीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देंगे। ये पूरा नोटिफिकेशन हम कल आपको बता चुके हैं, जिसमें गांधी मैदान में दो नवंबर को चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा और ये पूरा सारी चीजें हम ऑलरेडी कल आपको समझा चुके हैं। फिर भी यदि आपने हो सकता हो वीडियो ना देखा हो तो आप इस न्यूज़ को जो है वो पढ़ सकते हैं। तो समझ गए, ये पूरा अपडेट था। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।